आपके जीवन में इंपॉर्टेंट इवेंट्स, महत्वपूर्ण घटनाएं कब घटेंगी? जन्म तिथि में कुछ चीजें पता चलती हैं, पता चलने से उनको अवॉइड नहीं किया जा सकता। वैसे ही जैसे ये पता है कि कल बारिश होनी है या आंधी तूफान आना है, कर ये सकते हैं थोड़े से केयरफुल। तो अपनी जन्म तिथि से जानिए कि वो कुछ इंपॉर्टेंट इवेंट्स कब होंगे, इसी विषय में आज बात कर रही हूँ, जुड़े रहिए। Hi everyone, this is Jaya Karamchandani. Welcome to Invincible Passion Talk Show, जहां हर हफ्ते वेंसडे एंड संडे मैं आपके साथ हिंदी और इंग्लिश में numerology, astrology, vastu से जुड़े हुए कुछ अपने अनुभव, कुछ बातें शेयर करती हूँ। आज बात कर रहे हैं कि जन्म तिथि से जाने कुछ इंपॉर्टेंट इवेंट्स। इससे पहले कि शेयर करूं, जल्दी से सब्सक्राइब करें और जुड़ जाएं हमारे इस इनविंसिबल परिवार के साथ, ताकि जो अनुभव मैं शेयर करती हूं और आप सब अपने अनुभव शेयर करते हैं, एक दूसरे से अपनी बातें हो पाती हैं। जैसे स्क्रीन पर देख रहे हैं आप, ये डेट 18 जुलाई 1982, 18 जुलाई 1982, उदाहरण के तौर पर आज ये date of birth ले रही हूं। आप भी पेपर और पेन उठाएं, थोड़ा सा इंटरेस्टिंग है ये एपिसोड और नॉर्मली शायद कोई नई बात आपको भी देखने से क्लिक हो जाए। 18 जुलाई 1982, अपनी भी date of birth लिखिए। जन्म तिथि को जोड़ने से पूरा का पूरा जो अंक आता है, जैसे इस जन्म तिथि में अगर हम जोड़ें 1 और 8 9, 9 और 7 16, 16 और 1 17, 17 और 9 प्लस उसमें 8 प्लस 2, इस पूरे के पूरे को जोड़ने से आपके पास आएगा 36, 36। ऐसे ही आप अपनी जन्मतिथि का हर अंक जोड़ें और अंत में जो नंबर आया, पहला रूल है उसे जोड़ लें, इसमें आ गया 36। अब जिस वर्ष जन्म हुआ आपका, जैसे इस एग्जाम्पल में 1982, 1982 में जन्म हुआ, 1982 में ये पूरा का पूरा टोटल जोड़ दें 36। जब हमने पूरा का पूरा टोटल जोड़ा तो आया 2018, 2018 आया। तो इस व्यक्ति के जीवन में 2018 एक महत्वपूर्ण वर्ष होगा।
अब वन ईयर प्लस माइनस कर सकते हैं, 36 की जगह 35 भी हो सकता है, 37 भी हो सकता है, पर अप्रोक्सीमेटली इस एज में। आप देखिए, जब आपने अपनी जन्मतिथि को जोड़ा टोटल और उसको जन्म वर्ष में जोड़ा, क्या कोई खास बात हुई? इस व्यक्ति की जन्मतिथि में जिनका जन्म है 1982, 36 जोड़ा 2018 2018 आया। इस व्यक्ति की शादी हुई 2018 में, इंपॉर्टेंट इवेंट। अब चलिए और मजे की बात बताती हूं। 36 में जिस दिन आपका जन्म हुआ, अब जैसे आप देख रहे हैं इनकी जन्म तिथि है 18, 18 को 1 और 8 को जोड़ने से आया 9, 36 में से 9 घटाइए तो आपके पास आएगा 27। जन्म तिथि में 1982 में अगर आपने 27 जोड़ दिया तो आएगा 2009। इस व्यक्ति के लिए 2009 भी बहुत महत्वपूर्ण रहेगा, बहुत ज्यादा। अच्छा या बुरा वो आप अपने जीवन को ऑब्जर्व करिए और अगेन एक साल का हेर फेर दीजिए, plus one minus one year में कि क्या घटित हुआ। वापस चलते हैं। तीसरा रूल, 1982 में जन्मे इस व्यक्ति का जन्मतिथि है 18, 1982 में 18 जोड़ दीजिए, आएगा 2000। 2000 इस व्यक्ति के लिए बहुत महत्वपूर्ण रहेगा और ये व्यक्ति she became the Miss World in 2000। है ना मजे की बात? आपकी जन्म तिथि बताती है कि इंपॉर्टेंट क्या है। अब वो नेगेटिव होगा या पॉजिटिव, थोड़ा आप मेहनत करिए। तो अब तक देखा आपने कि जन्मतिथि को जोड़ा, जो आया नंबर वो आप जोड़ें। अब आपके साथ अच्छा या बुरा ये आप अपनी जीवनी आप बेहतर जानते हैं। प्लस माइनस वन ईयर कर सकते हैं। पहली कैलकुलेशंस आपने जन्मतिथि से ऐसे ही निकालनी है। यहां तक तो समझा। अब देखिए 36 को जोड़ने से भी आएगा 3 और 6 को जोड़ने से आया 9। दूसरा तरीका, इस व्यक्ति के जीवन में हर 9 साल पे परिवर्तन होगा, हर 9 साल पे परिवर्तन होगा। अब इंपॉर्टेंट इवेंट्स, घटनाएं भी इसके जीवन में हर 9 साल पे घटित होंगी। अब इसी 36 को जोड़ने से आ गया 9। अब इस 36 में आप 9 जोड़ दीजिए, आएगा 45। यानी इस व्यक्ति की उम्र जब 45 होगी तो इसके जीवन में जो बदलाव आएगा वो ट्रांसफॉर्मेशन का होगा, बड़ा बदलाव आएगा। और यूं कहूं तो थोड़ा सावधान रहना चाहिए। 45 ये एक तरीका हो गया। दूसरा, इस व्यक्ति की जन्म की तिथि 18, 18 को जोड़ने से भी आया 9।
तो जिस दिन आपका जन्म होता है वो अंक और जिस जन्म तिथि को जोड़ने से आपको पूरा अंक आया, व्यक्ति का बदलाव उसके जीवन में। अब मान लीजिए किसी की जन्म तिथि को जोड़ने से आठ आया, अगर चौंतीस है या छत्तीस है या थर्टी फाइव है, अगर थर्टी फाइव आता तो आठ हो जाता, तो ऐसे व्यक्ति के जीवन में हर आठ वर्ष पे परिवर्तन होगा, कुछ ऐसी घटनाएँ घटेंगी। दूसरा रूल ये भी है, जिस दिन जन्म हुआ, यानी अगर अट्ठारह को हुआ है इस व्यक्ति का तो जोड़ने से नौ आया तो हर नौ वर्ष पे बदलाव आएगा। ऐसे ही किसी व्यक्ति का जोड़ने से सात आएगा तो हर सात साल पे बदलाव आएगा। तारीखें आपको बताएँगी कि क्या खास होगा। अब जैसे छत्तीस में आपने नौ जोड़ा तो आगे पैंतालीस, यानी इस व्यक्ति की उम्र जब पैंतालीस होगी, यानी 1982 में अगर मैं 45 जोड़ दूं तो आएगा 2027। 2027 इस व्यक्ति के लिए महत्वपूर्ण रहेगा, बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। जब आप अपनी जन्मतिथि को देखते हैं तो उसमें आपको यह देखना होता है कि महत्वपूर्ण क्या है, कब हुआ। अब आप देखिए शादी किस वर्ष हुई, क्या वो आपकी जन्मतिथि को जोड़ने से जो अंक आया उससे रिलेट करती है या नहीं। Whatever the number you get, that will show itself in various occasions, और I should say through different important events, महत्वपूर्ण घटनाओं के रूप में, अच्छा या बुरा वो आप ऑब्जर्व करेंगे। पर हाँ, जब पहला अंक नौ आया, जोड़ने से नौ आया, तब नौ इनके जीवन में हर बार एक इंपॉर्टेंट इवेंट लेके आएगा, अच्छा या बुरा, अगेन you observe. Numbers, जन्म तिथि से महत्वपूर्ण घटनाएँ जब आप निकालें, एक चीज कहूँगी, डरने वाली बात नहीं है। जब आपको पता चलता है हर नौ साल पे या आठ साल पे, सात साल पे कैसा जीवन रहा, you get prepared. वैसे ही जैसे छाता लेके आप निकलते हैं जब पता होता है बारिश होनी है। ये जन्म तिथि है प्रियंका चोपड़ा की, और I should say Priyanka Jonas Chopra. 45, 36, see how the events relate, how the numbers speak. जन्म तिथि के अंक आपसे खुद बात करते हैं। कैलकुलेट करिए आप अपना और जरा शेयर करिए कि आपको इंपॉर्टेंट इवेंट्स मिले तो क्या। पर एक चीज का ध्यान रखिएगा कि जन्म तिथि में इवेंट्स आपकी शादी, आपके बच्चे, आपकी सेहत, आपकी नौकरी कब लगी, आपने कॉलेज कब पूरा किया, या ब्रेकअप कब हुआ, या अब्रॉड कब गए, या एक बहुत बड़ा प्रमोशन कब मिला, कोई ऐसी चीज जिसे आप लाइफ में टर्निंग पॉइंट कहें, हो सकता है वो पेनफुल इवेंट हो जिसने आपकी लाइफ का रुख ही बदल दिया, एकदम मोड़ दिया किसी ऐसी जगह जहाँ शायद आपको पता ही नहीं था कि उस ओर आप जाने वाले हैं।
वो है इंपॉर्टेंट इवेंट्स। सर्दी आई, बुखार आया नहीं, घर कब खरीदा, जहाँ जन्म हुआ था उस शहर से बाहर कहीं आप ट्रांसफर आपने ले लिया, कोई ऐसी इवेंट जिसने दैट शेप्स योर लाइफ। शादी शेप्स द इवेंट, आप अपने जन्म स्थान से कहीं दूर गए या आपको वीजा लगा या आप किसी ऐसी जगह गए, एनीथिंग दैट एक्सट्रीमली चेंजेस। वैसे ही जैसे changes the focus of your life, जैसे कि गाड़ी आपको जाना था बॉम्बे, आपने अचानक से डिसाइड किया I need to go to Delhi और आपने अपना रास्ता बदल दिया, that is an important event. तो जब कैलकुलेट करें, एक साल का हेर फेर दीजिए। पहला रूल, जन्म तिथि को पूरा जोड़िए, जो नंबर आएगा उसे अपने जन्म वर्ष में जोड़ दीजिए, जो टोटल आया उसको जोड़ने से भी जो अंक आता है वो उतने उतने साल पे आपके जीवन में परिवर्तन होगा। जैसे 36 को जोड़ने से 9 आया। दूसरा परिवर्तन, जिस दिन आपने जन्म लिया है, अगर 9 को ही लिया तो भी 9, डबल डिजिट है तो भी ऐड करना है, लेकिन अगर 2 डिजिट्स डबल डिजिट है, 18 है तो 18 को भी जन्म तिथि में जोड़ेंगे तो इंपॉर्टेंट इवेंट होगा। मान लीजिए किसी का जन्म ही 9 को होता तो सिर्फ 9 जोड़ लेगा। लेकिन अब थोड़ा सोचें, बच्चा जो 9 साल का या 18 का है नहीं, वो उम्र जहाँ इंपॉर्टेंट इवेंट्स हो सकते हैं, जैसे 24 से आगे का या 22-23 से आगे का, उससे पहले की उम्र में वो व्यक्ति बच्चा होता है। तो जब आप कैलकुलेट करें तो ये ध्यान दें कि आपकी लाइफ में टर्निंग पॉइंट्स कब कब थे, फेवरेबल थे या नहीं थे, तो वहाँ पे आपको एक अंदेशा मिल जाएगा। उम्मीद करती हूँ ये एपिसोड आपको पसंद आया। अपना अनुभव, अपनी कैलकुलेशंस बताइएगा, रिलेट हुई आपसे या नहीं। मिलती हूँ, टेक केयर।